और इस बीच एक बड़ी खबर जिसे हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं, एक अहम जानकारी जिसे हम आपको रूबरू करा रहे हैं, हिमाचल में आज पहुंचेगी कोवैक्सीन। अहम जानकारी, शाम छह बजे तक शिमला पहुंचेगी पहली खेप। सोलह जनवरी को होगी टीकाकरण की शुरुआत। हिमाचल में बनाए गए हैं तीन टीकाकरण केंद्र। आपको बता दें, हिमाचल में तीन टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। हिमाचल में आज कोरोना वैक्सीन की पहली खेप पहुंचेगी। शाम छह बजे तक शिमला पहुंचेगी पहली खेप। बड़ी खबर जिसे हम आपको रूबरू करा रहे हैं, सोलह जनवरी को होगी टीकाकरण की शुरुआत। आपको बता दें, सोलह तारीख से वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। हिमाचल में बनाए गए हैं तीन टीकाकरण केंद्र। एक अहम जानकारी जिसे हम आपको रूबरू करा रहे हैं, आज शाम छह बजे पहुंचेगी शिमला पहली खेप। आपको बता दें, सोलह तारीख से वैक्सीनेशन लगनी शुरू हो जाएगी। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विकास शर्मा हिमाचल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जी विकास, क्या कुछ अपडेट है?
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से Himachal Pradesh में भी अब जो वैक्सीन है वो यहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी। आज ही चंडीगढ़ में जो है वो वैक्सीन जो Himachal Pradesh के जो स्वास्थ्य के अधिकारी हैं, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी हैं, वो गए हैं और आज शाम तक जो है उम्मीद यही है कि वैक्सीन जो है उपलब्ध हो जाएगी और उसके बाद सीधा वो सड़क मार्ग से शिमला आएगी। शिमला में किस तरह के इंतजामात हैं, शिमला में क्या क्या व्यवस्थाएं जो हैं बड़े दिनों से हम आपको दिखा रहे हैं, लेकिन आज इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर निपुण जिंदल, जो कि स्वास्थ्य विभाग के मिशन डायरेक्टर हैं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के। डॉक्टर साहब, कैसे देखें अब Himachal Pradesh में ये चीज उपलब्ध हो रही है, अब आगे का रोड मैप क्या है, आपको किस तरह से उपलब्ध करवानी है, अन्य जिलों में अब किस तरह से प्रथम चरण में क्या होने वाला है?
देखिए, इसमें मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि भारत सरकार ने Himachal Pradesh राज्य के लिए प्रथम चरण के जो फर्स्ट कंसाइनमेंट है उसके अंदर तिरानवे हज़ार डोज जो कोविशील्ड वैक्सीन की है उसकी मुहैया करवाई है। और ये वैक्सीन आज जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे से एयरलिफ्ट होके चंडीगढ़ बाय आनी थी और वहाँ पे उसके बाद हमें बाय रोड यहाँ पे लेके आनी थी, परंतु अभी जो ताज़ा रिपोर्ट मिली है, हमारे जो अधिकारी वहाँ पे चंडीगढ़ के अंदर स्टेशन हैं, तो वो जो फ्लाइट थी वो अभी बिहाइंड शेड्यूल चली हुई है। तो होपफुली जो हमारी वैक्सीन है वो यहाँ पे छः और सात बजे के मध्य यहाँ पे शिमला में पहुँचनी चाहिए। और भारत सरकार के दिशा निर्देश अनुसार हमने जो अलग अलग जो ज़िले हैं उनके लिए जो वैक्सीन की क्वांटिटी है उसको पहले ही निश्चित किया हुआ है। तो हमारे यहाँ जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में भी जो सिस्टम है उसमें हमारे तीन मेजर स्टोर्स हैं प्रदेश के अंदर। सबसे पहले तो जो स्टेट वैक्सीन स्टोर है शिमला का वो है, वहाँ से हमारे जो ज़िला किन्नौर, शिमला, सोलन और सिरमौर को जो डिस्ट्रिक्ट वैक्सीन स्टोर्स हैं उनको जो वैक्सीन है वो मुहैया करवाई पहले भी जा रही है जो यू I P के तहत, और Covid Vaxine भी उनको वहीं से जो एलोकेट की जाएगी। इसके अतिरिक्त स्टेट वैक्सीन स्टोर से हमारे जो दो रीजनल वैक्सीन स्टोर हैं धर्मशाला और मंडी में, वहाँ से भी आज वैक्सीन डिस्पैच हो जाएगी वहाँ के कंसर्न डिस्ट्रिक्ट्स के लिए। रीजनल वैक्सीन स्टोर मंडी केटर करता है जो लाहौल वैली को केटर करता है, it caters to Kullu, it caters to Mandi itself and to Bilaspur. और जो रीजनल वैक्सीन स्टोर धर्मशाला है वो ऊना, हमीरपुर, धर्मशाला, कांगड़ा और जो चंबा के जिले हैं उनको केटर करता है।
अच्छा, अगर ये देखा जाए कि पहले चरण में कितने लोगों को ये वैक्सीन लगाई जानी है, क्योंकि तिरानवे हजार के आसपास जो है
है, नेक्स्ट डोज जो है वो कब दी जानी है, कितने दिन का ऑब्जर्वेशन जो है वो रहेगा, इन तमाम चीजों को लेकर किस तरह की जानकारी है?
देखिए, इसमें बेसिकली जो तिरानवे हजार डोज दी जा रही है इसके अंदर दोनों डोजेस सम्मिलित हैं किसी एक हेल्थ केयर वर्कर को जो पहले चरण के अंदर कवर किए जा रहे हैं। तो प्रदेश में लगभग पचहत्तर हजार के आसपास हमारा जो आंकड़ा है हेल्थ केयर वर्कर्स का जो प्रथम चरण में पूरा होना है उनको कवर किया जाना है। तो अगर इसमें जो बेसिकली जो हमें डोज आई है इसके अंदर आर्मी मेडिकल कोर के जो लोग हैं उनको भी उनकी भी अलग से लिस्टें डिफेंस डिपार्टमेंट में बनाई है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने, उनको भी हमने वैक्सीन इसी के अंदर से मुहैया करवानी है। और इसके अंदर जो हमारा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस है और जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में भी एक्सपीरियंस रहा है, जो वैक्सीन वेस्टेज को देखते हुए करीबन हमारा चालीस हजार बेनिफिशरीज का जो टारगेट है इस चरण के अंदर वो रहेगा। और क्योंकि ये भी बताने योग्य है कि जो पहला जो जिसको इंजेक्शन लगेंगे उनके लिए जो अट्ठाईस दिन के बाद जो दूसरा डोज लगनी है वैक्सीन की, वो भी सेम ही वैक्सीन की लगेगी, हम किसी और वैक्सीन की नहीं लगा सकते। तो इसलिए तिरानवे हजार में से अगर हम बात करें तो वेस्टेज और जो आर्मी मेडिकल कोर के लोगों को निकाल के हमारा लगभग चालीस हजार का जो फर्स्ट कंसाइनमेंट के अंदर वैक्सीनेट करने का है, इसका हमारा लक्ष्य है।
अच्छा, एक धारणा जो है लोगों के अंदर ये चल रही है कि वैक्सीनेशन हो तो रही है, अच्छा भी है, लेकिन अब ये गारंटी नहीं है कि वो सही ढंग से लगेगी, उसका क्या रिजल्ट्स उसके रहेंगे। इस तरह की धारणा के लिए क्या आप कहेंगे, उन लोगों के लिए क्या मैसेज आप देना चाहते हैं?
देखिए, मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि जो ये वैक्सीन दोनों भारत सरकार द्वारा इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के लिए जिनको अप्रूव किया गया है, वो जो इन्फॉर्मेशन हमें भारत सरकार से मिली है वो साइंटिफिक और जितने रेगुलेटरी जो कंप्लायंसेस थे उनकी कसौटी पे खरे उतरने के बाद ही इन वैक्सीन को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया है। और विश्व में इस समय कोई भी वैक्सीन ऐसी नहीं है जिसको फुल ऑथराइजेशन मिला हो। सभी वैक्सीन, चाहे हम फाइजर की बात करें या किसी और भी ए बी सी वैक्सीन की बात करें, जिनको अपने रिस्पेक्टिव कंट्रीज में ऑथराइजेशन मिला है, वो सभी को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन ही मिला है। और कोविड की जो इस समय स्थिति है प्रदेश के अंदर, वो पिछले एक महीने में काफी गिरावट आई है केसेस में। जो हमारे एक महीने पहले भी आठ नौ और दस हजार केस हमारे एक्टिव थे, वो एक हजार से कम रह गए हैं आज के दिन में। परंतु इस वायरस का जो बिहेवियर है वो बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल है। और जो प्रदेश सरकार ने उस समय दिसंबर के शुरू में जो कदम उठाए थे अपना, जो चाहे हम गैदरिंग्स की उसको रिस्ट्रिक्शन की बात करें, चाहे और भी रिस्ट्रिक्शन की बात करें, वो नेचुरली जब केसेस अब कम हो गए हैं तो वो रिस्ट्रिक्शन भी प्रदेश सरकार ने आर्थिक गतिविधियों को प्रोत्साहन देने के लिए उठाई हैं, उनको लिफ्ट किया है। तो बेसिकली इसमें अब चांसेस हैं कि वैक्सीन की थोड़ा सा जो केसेस हैं उसमें सर्ज दोबारा आएगा। तो मेरा सभी से ये अनुरोध है, जितने हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनसे भी ये अनुरोध है कि इस वैक्सीन को पूरा सेफ्टी के बाद ही भारत सरकार द्वारा दिया जा रहा है और ये हमारा एक बहुत इम्पोर्टेंट पिलर है कोविड से प्रिवेंशन के लिए। तो इसको जब हमारा नाम पंजीकृत है एंड जो ये हेल्थ केयर वर्कर्स पहले चरण के लिए उनको प्रायोरिटाइज किया गया है, तो इस वैक्सीन का लाभ वो अवश्य।
हमारे
कोविड से प्रिवेंशन के लिए तो इसको जब हमारा नाम पंजीकृत है एंड जो ये हेल्थ केयर वर्कर्स पहले चरण के लिए उनको प्रायोरिटाइज किया गया है, तो इस वैक्सीन का लाभ वो अवश्य लें।
हमारे पास हिमाचल प्रदेश में जो कोल्ड स्टोरेज के लिए जो हमने वैक्सीन को रखने के लिए जो जगह बनाई है, कितना मतलब उसमें वैक्सीन जो है उसकी क्वांटिटी कितनी हम रख सकते हैं? क्या ये सक्षम हैं हम कि पूरे प्रदेश में जितने भी लोग हैं अगर सबको लगाई जानी पड़े, क्योंकि अभी तो पहला चरण है, फिर दूसरा चरण आएगा, तीसरा चरण आएगा, क्या सभी को ये वैक्सीन लगे इसके लिए हमारे पास स्टोरेज के लिए पूरा इंतजाम है?
देखिए, हमारे पास जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास एक स्टेट वैक्सीन स्टोर है, दो रीजनल वैक्सीन स्टोर है और बारह जिलों में बारह डिस्ट्रिक्ट वैक्सीन स्टोर है। इसके अतिरिक्त हमारे पास तीन सौ इकहत्तर कोल्ड चेन पॉइंट पूरे प्रदेश के अंदर है। और अगर हम बात करें कि Covid Vaxine की हमारे पास स्टोरेज की फैसिलिटी है कि नहीं है, हमारे पास बहुत ज़्यादा फैसिलिटी है और हम पूरी रूप से तैयार हैं। अगर हमारे पास पूरे आप प्रदेश की बात छोड़िए, अगर देश भर के लोगों के लिए वैक्सीन आ जाती है, हम उसको स्टोर करने के लिए भी तैयार हैं।
लेकिन क्या दूसरे दूसरे चरण में दूसरे चरण में क्या लग रहा है आपको कि अब जो वैक्सीनेशन आगे बढ़ेगा तो क्या उसके लिए उपलब्धता कब तक हो जाएगी यहाँ पर?
देखिए, इस बात पे कह पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो ये कंसाइनमेंट्स हैं हमें भारत सरकार द्वारा ही दी जा रही हैं और government of India regularly in touch है जितने ये वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स डायरेक्टली उनसे, और हमें उनके उनके माध्यम से ही वैक्सीन आ रही है। तो इस बात पे कहना कठिन होगा कि हमें नेक्स्ट कंसाइनमेंट कब मिलेगी।
कुल मिलाकर हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो कुल मिलाकर देखिए यही है कि हिमाचल में अब वैक्सीन जो है वो उपलब्ध हो रही है और ऐसे में पहले चरण की जो वैक्सीनेशन होनी है, लोगों को वैक्सीनेट करना है, तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। स्वास्थ्य विभाग ने पहले से ही, बहुत पहले से तैयारियां कर ली गई हैं और इसके अलावा जो स्टोरेज की अगर बात करें तो स्टोरेज भी पूरी तरह से विभाग करने में सक्षम है। जगह जगह स्टोर जो है वो इसके लिए बनाए गए हैं, कोल्ड स्टोर बनाए गए हैं। यहाँ तक कि जिला स्तर पर भी हिमाचल प्रदेश में सभी जगह इस तरह के स्टोर जो है, कोल्ड स्टोर बनाए गए हैं ताकि वैक्सीन को सुरक्षित रखा जा सके और तमाम लोगों को जिनको जरूरत है वैक्सीन की, पहले चरण में उनको वैक्सीन जो है वो यहाँ पर दी जा सके।
जी विकास, आप हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपके पास।
जी।